नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग और हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड ने बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जारी की है। तो आज की वीडियो में उन्हीं नोटिफिकेशन के बारे में आपको बताऊंगा। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया भी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग ने कंडक्टर भर्ती परीक्षा के करीब सात हज़ार आवेदन जो है तो रद्द कर दिए हैं। जी हाँ दोस्तों, सात हज़ार आवेदन उनके द्वारा रद्द कर दिए गए हैं। इसका जो मुख्य कारण है वो ये है कि जो भी कैंडिडेट्स थे उन्होंने फ़ी पे नहीं की थी, जो जिनके आवेदन रद्द हुए हैं उन्होंने फ़ी पे नहीं की थी, या तो फिर कोई डॉक्यूमेंट्स जो है तो उनके मिसिंग बताए जा रहे हैं। तो दोस्तों ये सब कुछ उनका रहा था। अगर वो भी पता करना चाहते हैं, जो भी कैंडिडेट से पता करना चाहते हैं कि उनकी फॉर्म रिजेक्ट हुई है या नहीं हुई है, तो वो बोर्ड की साइट पर जाइए, वहाँ अपना एप्लीकेशन नंबर डालिए। एप्लीकेशन नंबर डालने के बाद जो है तो आपका जो एप्लीकेशन स्टेटस होगा वहाँ पर रिजेक्टेड शो हो जाएगा, अगर आपकी रिजेक्ट हुई है तो। अगर नहीं रिजेक्टेड शो नहीं होता तो इसका मतलब आपका जो है तो रिजेक्ट नहीं हुआ है। और कुछ ही दिनों में जो तो बोर्ड शायद इसकी रिजेक्टेड लिस्ट भी शो कर जारी कर दे, क्योंकि बोर्ड्स के द्वारा जो है तो रिजेक्टेड लिस्ट भी जारी की जाती है। वही मैं आपको बता दूं कि इसकी परीक्षा 19 अप्रैल को होनी तय हुई थी, मगर ये पोस्टपोन हो गई है, जिस कारण अभी इसका नया शेड्यूल जारी नहीं हुआ है। तो जैसे नया शेड्यूल जारी होता है उस हिसाब से आप परीक्षा के लिए अपनी तैयार रहें। वहीं दूसरी खबर हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड से आ रही है। वहाँ बोर्ड ने जो है तो बच्चों की पढ़ाई प्रभावित ना हो, जो भी पहली से आठवीं तक के बच्चे उनकी पढ़ाई प्रभावित ना हो, इसके लिए बोर्ड ने अब तैयारी शुरू कर दी है। जी हाँ दोस्तों, घर बैठे जो तो बच्चों को पढ़ाया जाएगा। इसके जो व्हाट्सएप के माध्यम से पढ़ाया जाएगा। कहा जा रहा है कि जो बोर्ड ने निर्देश दिए हैं अध्यापकों को कि एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया जाए जिसमें बच्चों के अभिभावकों को जोड़ा जाए और बच्चों के अभिभावकों को उसमें क्या किया जाएगा कि टीचर्स द्वारा होमवर्क दिया जाएगा बच्चों को। स्टार्टिंग में हिंदी और गणित की ही कक्षाएं शुरू करने का फैसला लिया जो 16 अप्रैल से है। तो इसमें क्या है, 10 से 12 की समय सारणी रहेगी, 10 से 12 तक बच्चे पढ़ेंगे, टाइम टेबल ये रहेगा। और उस बीच जो है तो टीचर्स जो है तो होमवर्क देंगे बच्चों को करने के लिए, मैथ्स और जो मैंने हिंदी का बताया, ठीक है दोस्तों। तो अगर आपके भी बच्चे बच्चे हैं, भाई है, बहन है, या आप खुद हैं, पहली से आठवीं तक हैं, तो दोस्तों जो भी टीचर्स हैं उनसे कांटेक्ट करें, व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड हो जाएं और पढ़ाई करें, ठीक है। सोलह से ही शुरू होगी, उसके बाद जो भी सब्जेक्ट्स होंगे वो धीरे धीरे बढ़ाए जाएंगे। तो ये एक अभियान शुरू किया गया है सोलह अप्रैल से जो शुरू किया गया है। तो दोस्तों घर पर बैठकर भी पढ़ाई की जा सकती है, इसके लिए बोर्ड ने तैयारी कर दिया। तो दोस्तों यही जो इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन थी ये आपको बताना जरूरी थी। आपको लगता है अगर ये ज़रूरी नोटिफिकेशन हैं तो आगे भी शेयर करें, वीडियो को लाइक भी करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। धन्यवाद।